सू हाई फ्रेंड्स वेलकम दूदर टेकएजी फ्रेंडस आज इस वुड़ा में आपको दिखने वालो कि आप कैसे कोई भी रियल में डिवाइस का एना डेवलोपर मोड़ों कैसे एनेबल कर सकते यह मतलब बहुत लोगों को पता नहीं कि मतलब यह कहां से एनेबल करते और अगर आपने चानल को सब्सक्राइब ने किया तो सब्सक्राइब कर लो और बैल आइकन को प्रेस करतो ताकि में जब भी लेटेस विड़े डालो तो आपको सबसे पर नोटिफिकेशन मिल जाएगी तो फ्रेंट फारट वीडियो शुरू करते हैं सबसे पहले आपको जाना करने ऑपको बेंट टैप करते तो यह पर आपका जो पूछेगा तो यह पर रॉफ्पड आपक सकते हैं you are in developer mode तो यह पर आपको बैक आ जाना है और आपको जाना एडिशनल सेटिंग में और स्क्रोल डाउन करना है तो आप जा सकते हैं developer options तो यह पर उसके उपर आपको क्लिक कर देना है और आपके सामने यह सारे options आजाएगी basically feature से आपके सबसे develop कर सकते हैं आपके फोन को मतलब यह पर बहुत सारे features पता भी नहीं होगे बहुत लोगों को इसके लिए मैंने सोचा कि यह बना दो वीडियो इससे आप आपका डिवाइस पूरा customize कर सकते हैं मतलब बैगरांड में कितने apps रन होने चाहिए और जो animations video कितना रहना चाहिए मतलब सब कुछ आप यहाँ पर इसमें customize कर सकते हैं जो कि काफी अच्छी बात है और बहुत लोगों को यह पता ही नहीं और बहुत लोगों यह भी पता नहीं कि developer mode कैसे enable करते हैं मतलब on करते हैं तो developer mode कैसे enable करते हैं वो तो मैंने आपको बताई दिया तो आभी मैं एक dedicated video बनाऊंगा कि यह कैसे मतलब आप यह सभी जो पीचर से क्या काम करते हैं और कैसे यूज़ कर सकते हैं तो फ्रेंड शेली तक वीडियो में अगर वीडियो पसंद आए होगा तो like करो शेर करो और चैनल को सब्सक्राइब ज़रू कर लेना तो फ्रेंड शेली नेक्स्ट वीडियो में